Hello dear mommies and daddies, welcome to baby care tips. Delivery के बाद जो चीज़ मदर्स को सबसे ज़्यादा परेशान करती है वो है बच्चे का रात भर जागना। बच्चे के साथ साथ मदर को भी जागना पड़ता है, जिसकी वजह से उनकी नींद पूरी नहीं हो पाती है और वो अगले दिन काफ़ी चिड़चिड़ापन फील करती हैं। और ऐसे में उनके मन में क्वेश्चन आता है कि मेरा बच्चा कब रात भर के लिए सोना शुरू करेगा। अगर बच्चे की नींद पूरी नहीं हो पा रही है या फिर बच्चा रात को बार बार उठ रहा है तो उसके कुछ रीज़न्स हो सकते हैं जो बच्चे की नींद को इफ़ेक्ट कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किन रीज़न्स की वजह से बच्चे की नींद रात को बार बार खुलती है और कैसे हम उसे एक साउंड स्लीप दे सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इन रीज़न्स के बारे में। सबसे पहला रीज़न है भूख लगना। छोटे बच्चों की नींद खुलने का मोस्ट कॉमन और ऑब्वियस रीज़न है कि उन्हें भूख लगी है। शुरुआत में बच्चे को थोड़ी थोड़ी देर में फीड करवाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उनका पेट बिल्कुल छोटा सा होता है और थोड़ा सा दूध पीते ही उनका पेट भर जाता है और एक बारी में सुसु करने से ही उन्हें दोबारा से भूख लग जाती है। तो आप बच्चे को थोड़ी थोड़ी देर में फीड करवाते रहें और अगर बच्चे को ठीक टाइम पर फीड नहीं करवाया जाए तो बच्चे की नींद खुल जाती है और बच्चे को भूख लग जाती है। तो जैसे ही बच्चा रात को उठता है आप उसे साथ के साथ फीड करवा के दोबारा सुला दें। दूसरा रीज़न है सोने का रूटीन। हर रात बच्चे को अलग अलग टाइम पर सुलाने से उसे समझ में नहीं आता है कि उसका स्लीपिंग टाइम क्या है। तो आप बच्चे के सोने का एक टाइम फिक्स करें जिससे बच्चे को धीरे धीरे समझ में आना शुरू हो जाए कि उसका स्लीपिंग टाइम हो गया है और अब उसे सोना है। और सुलाने से पहले आप बच्चे की बॉडी को अच्छे से साफ़ करें। इसके लिए आप हल्का गुनगुना पानी लें, उसमें साफ़ कॉटन का कपड़ा भिगोएं और उससे बच्चे की बॉडी अच्छे से क्लीन करें। इससे बच्चा बहुत रिलैक्स और कंफर्टेबल फील करता है और बच्चा आराम से सो जाता है। थर्ड रीज़न है टायर्डनेस। बच्चे भी पूरे दिन की एक्टिविटी से रात होते होते तक काफ़ी थक जाते हैं, तो हो सकता है कि बच्चे की नींद रात को थकान की वजह से खुल रही हो। तो ऐसे में आप बच्चे को एक वार्म मसाज दें, इससे बेबी को बहुत अच्छा फील होता है और उसका स्लीपिंग शेड्यूल बनाने में भी काफ़ी हेल्प होती है। तो आप बच्चे को रात को सुलाने से पहले पंद्रह मिनट की एक मसाज ज़रूर दें, इससे बच्चा काफ़ी कंफर्टेबल फील करता है और आराम से सो जाता है। फोर्थ रीज़न है लाइट्स ऑन। अगर आप चाहते हैं कि बच्चा आराम से सोया रहे तो आप बेबी के रूम की सारी लाइट्स को ऑफ कर दें और अगर बच्चा रात को उठ भी जाता है तो आप तुरंत लाइट्स को ऑन ना करें, आप सिंपली उसको अपने पास लेटाएं या फिर फीड करवा के दोबारा से सुलाने की कोशिश करें तो बच्चा आराम से सो जाएगा। बेसिकली आपको इस बात पर ध्यान देना है कि बेबी के रूम में कोई भी ब्राइट लाइट नहीं होनी चाहिए, उससे बच्चे की नींद बार बार डिस्टर्ब होती है। फिफ्थ रीज़न है चेंज इन टेम्परेचर। कई बार रात को गर्मी बढ़ने लगती है या फिर सर्दी बढ़ने की वजह से बेबी का बेबी की नींद खुल जाती है। तो आप ध्यान रखें कि जो भी कपड़े आपने बच्चे को पहनाए हैं वो आप रूम टेम्परेचर के अकॉर्डिंग पहनाएं ताकि आराम से बच्चा रात को सो सके।
नेक्स्ट रीज़न है टीथिंग। कई बार बच्चों में टीथिंग का प्रोसेस बहुत जल्दी शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से उनके मसूड़ों में काफ़ी पेन रहता है। तो आप बच्चे की दिन के टाइम में मसूड़ों की अपनी फिंगर से मसाज करें, उससे बेबी को काफ़ी रिलीफ मिलता है और वो रात को आराम से सो पाता है। नेक्स्ट रीज़न है गीलापन। कई बार बच्चे रात को सुसु कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी नींद खुल जाती है और गीलापन फील होने की वजह से बच्चे रोने भी लगते हैं। तो ऐसे में आप बच्चे को रात के टाइम में डायपर पहनाएं, इससे बच्चे की नींद सुसु की वजह से स्पेशली रात को नहीं खुलेगी। नेक्स्ट रीज़न है बेबी फीलिंग अनसेफ। कई बार मदर्स के थोड़ी सी दूर होते ही बच्चा अनसेफ फील करने लगता है और वो डर कर एकदम से उठ जाता है। तो आप इंश्योर करें कि जब भी बच्चा सो रहा है तो आप भी उसके पास ही सोएं, ताकि बच्चा सेफ फील करे और चैन की नींद ले पाए। नेक्स्ट रीज़न है स्पीक सॉफ्टली। अगर आप चाहते हैं कि बच्चा आराम से सोया रहे तो आप उस समय बिल्कुल धीरे धीरे बात करें, या फिर बच्चे को सुलाते टाइम उसे ऊंची आवाज़ में लोरी देने की बजाय आप बिल्कुल धीमी धीमी हल्की आवाज़ में बच्चे को लोरी दें, ताकि बच्चा आराम से सो पाए और न्यू बॉर्न बेबीज़ को अभी ऐसा ही फील हो कि वो अभी भी अपनी माँ के गर्भ में ही हैं और वो सेफ फील करते हैं और आराम से सो जाते हैं। तो इन सब रीजंस को ध्यान में रखते हुए आप अपने बेबी को एक साउंड स्लीप दे सकते हैं और आप खुद को भी एक साउंड स्लीप दे सकते हैं। I hope मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.